हम्म, अरे यार कल ये हिस्ट्री के चैप्टर का टेस्ट है, मुझे हिस्ट्री बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती, कुछ भी समझ में नहीं आया है।
अरे भाई चीकू, तुम यूट्यूब से किसी का वीडियो क्यों नहीं देख लेते, तो तुम्हें अच्छे से समझ में आ जाएगा।
हम्म, अरे यार सब लोगों ने वीडियो डाले तो हैं, लेकिन इतने बड़े बड़े वीडियो, मुझे तो ये चैप्टर जल्दी और शॉर्ट में पूरा अच्छे से समझना है।
अरे तो तुम मन्नू भैया से समझ लो ना, मन्नू भैया ने पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से और शॉर्ट में एक्सप्लेन करा है। चलो दोनों मिलकर देख लेते हैं, मेरा रिवीजन हो जाएगा, तुम्हारी पढ़ाई हो जाएगी। एंड welcome everyone, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन्थ का socialism in Europe and the Russian revolution. French revolution के बाद पूरे के पूरे रशिया के अंदर बहुत सारे चेंजेस देखने को मिले। यूरोप ही नहीं, आसपास के और भी नेशंस अपने आप को बदलने लगे। तो यहाँ पर कुछ लोगों की शुरुआत होती है, कुछ लोग जो कि कंजर्वेटिव थे, कुछ लोग जो लिबरल्स थे और कुछ लोग जो रेडिकल्स थे। उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। आखिरकार कंजर्वेटिव कौन लोग थे? ये वो लोग थे जो कि चेंजेस होना नहीं चाहते थे कि देखो चेंज वगैरह ना आए, ज़्यादा रिवोल्यूशन के बाद बदलाव ना आए। ये चाहते थे कि देखो चेंजेस तो हों, लेकिन वो थोड़ा स्लोली हों, थोड़ा धीरे धीरे हों। फिर आते हैं लिबरल्स। लिबरल्स चाहते थे कि एक ऐसा नेशन बने जहां पर हर एक रिलीजन का पर्सन रह सके, उसको कोई प्रॉब्लम फेस करने को ना मिले। दूसरा, ये ये चाहते थे कि ज़्यादातर जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं, ये एक इलेक्टेड पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट हो, वो इन सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को लुक ओवर करे और फिर बाद में अगर कोई भी रूल एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं हो रहा तो प्रॉपर जुडिशरी उस चीज़ की देखरेख करे। अच्छा, ये एक चीज़ के अगेंस्ट थे, वो ये था कि देखो गवर्नमेंट वोट देकर तो चुनना चाहते थे, लेकिन ये ये चाहते थे कि हर किसी के पास वोट देने का राइट नहीं होना चाहिए। तो I hope अब आपको लिबरल्स के बारे में पता चला होगा। अब पढ़ते हैं रेडिकल्स के बारे में। रेडिकल्स कौन थे? रेडिकल्स वो लोग थे जो ये चाहते थे कि जो कंट्री की मेजॉरिटी चीज़ें हैं वो किसी अमीर आदमी के हाथ में ना हो। जैसे कि एक कंट्री है जहां पर मेजॉरिटी ऑफ लैंड कुछ रिच लोगों के हाथ में है, तो क्या है वो जो रिच लोग हैं वो गरीब लोगों को सताएंगे। तो रेडिकल्स चाहते थे कि कंप्लीटली कोई अमीर आदमी मेजॉरिटी ऑफ लैंड को कंट्रोल ना करे। तो बेसिकली ये चाहते थे कि जो भी कंट्री की प्रॉपर्टी है वो सारी पब्लिक के अंदर शेयर्ड हो। प्राइवेट प्रॉपर्टी के ये लोग अगेंस्ट नहीं थे, लेकिन ये नहीं चाहते थे कि किसी के पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी आ जाए। Industrial society and social change, ये एक ऐसा समय था जब पैसे की बहुत ज़्यादा तंगी थी, मतलब पैसा बहुत कम था। इस वजह से जितने भी मैन थे, विमेन थी और चिल्ड्रन थे, इन सब लोगों को फोर्स करा जाता था टू वर्क इन फैक्ट्रीज, और ये लोग काम बहुत ज़्यादा किया करते थे, जिसके बदले इन्हें तनख्वाह बहुत कम मिलती थी। इस चीज़ को जब लिबरल्स और रेडिकल्स ने देखा तो उन्हें लगा कि वर्कर का जो भी एफर्ट है उसको एनकरेज करना चाहिए, मतलब ये लोग काम इतना ज़्यादा कर रहे हैं तो इनको तनख्वाह भी अच्छी खासी देनी चाहिए। जब वर्कर्स तक ये बात पहुंची और भी बहुत सारे लोगों तक ये बात पहुंची तो लोग लिबरल्स और रेडिकल्स के सपोर्ट में आने लगे।
देखते ही देखते बहुत सारे नेशंस के अंदर लोग लिबरल्स और रेडिकल्स को सपोर्ट करने लगे। अरे अरे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ तो तुम करना ही भूल गए, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन का बटन होगा, उस पर क्लिक करके आप मेंबर भी बन सकते हो। अब मेंबर बनने के क्या बेनिफिट है और मेंबरशिप क्या चीज़ है? मेंबरशिप पेड है और मेंबर बनने के आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं जो आपकी पढ़ाई में बहुत हेल्प करेंगे। एक तो आपके डाउट्स फटाफट क्लियर कर दिए जाएंगे अगर आप मेंबर बनते हो। एक्सक्लूसिव लिंक मिलने वाला है आपको Notes का, जिन Notes से हम लोग पढ़ा रहे हैं वीडियोस के अंदर वो आपको मिलने वाले हैं। सैम्पल पेपर्स मिलने वाले हैं। अब ये जो Sample Papers हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी पूरी एग्जाम के लिए प्रैक्टिस हो जाएगी अगर आपने इन Sample Papers को सॉल्व कर लिया। और इन Sample Papers की हेल्प से ही आप 95 प्लस स्कोर कर सकते हो। और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं, लेकिन अब हम आगे अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। जब इतनी सारी कंट्रीज के अंदर चेंज आ रहा था तो यूरोप कहाँ पीछे रहने वाला था। The coming of socialism to Europe. अब ये सोशलिज्म का मतलब क्या है? सोशलिस्ट वो लोग हुआ करते थे जो कि प्राइवेट प्रॉपर्टी के बिल्कुल अगेंस्ट थे। इनका मानना ये था कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, तो जो प्राइवेट प्रॉपर्टी का मालिक होता है, जैसे कोई कंपनी का मालिक हो गया, वो सिर्फ और सिर्फ मुनाफे की सोचता है, जबकि जो उसके वर्कर्स होते हैं वो इतनी मेहनत कर रहे होते हैं उनके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचता। तो सोशलिस्ट लोग ये चाहते थे कि प्राइवेट प्रॉपर्टी किसी के पास भी ना हो। और इनका जो फ्यूचर को लेके विजन था वो भी काफ़ी डिफरेंट था। ये लोग बिलीव करते थे इन कोऑपरेटिव्स, मतलब कि एक तरीके से ग्रुप ऑफ पीपल जो कि एक कंपनी को रन करें या फिर एक फैक्ट्री को रन करें। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स जो थे वो भी यही चाहते थे कि जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है वो कैपिटलिस्ट है और इसको ख़त्म कर दिया जाए। कैपिटलिस्ट का मतलब ये होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने की सोचते हैं और अपने लोगों के बारे में, जो वर्कर्स हैं उनके बारे में कुछ भी नहीं सोचते। सपोर्ट फॉर सोशलिज्म, 1870s तक सोशलिस्ट आइडियाज़ जो थे वो पूरे के पूरे यूरोप के अंदर स्प्रेड हो चुके थे। जितने भी वर्कर्स थे इंग्लैंड के अंदर, जर्मनी के अंदर, उन लोगों ने एसोसिएशंस बनाना शुरू करा और लड़ने लगे for better living and working conditions. अब ये जो एसोसिएशंस थी ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हुई लोगों के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट कहीं पर भी नहीं बना पाए सोशलिस्ट लोग। अब एक जगह थी जहां पर सोशलिस्ट लोगों ने अपनी गवर्नमेंट बनाई थी, वो थी रशिया। तो शुरू करते हैं हमारा russian revolution. Russian revolution के बारे में जानने से पहले थोड़ा बहुत हमें रशिया के बारे में भी जानना पड़ेगा।
रशिया जो था उसे रूल कर रहे थे 1914 में जार निकोलस टू, और ये पूरा का पूरा रशियन एम्पायर रूल किया करते थे। जो रशियन एम्पायर था ये काफ़ी बड़ा था। आज का जो हम रशिया देखते हैं मैप पे, उससे तो बहुत ही बड़ा था। उस समय रशियन एम्पायर के अंदर Finland, Latvia, Lithuania, Estonia, Poland, Ukraine और बेलारूस, ये सारी जगहें भी आया करती थी। अच्छा, अभी रिसेंट में रशिया की एक कंट्री से फाइट चल रही है, ज़रा बता सकते हो इनमें से कौन सी ऐसी कंट्री है जिस पे रशिया दोबारा कब्जा जमाने की कोशिश कर रहा है? Economy and society during Russian empire. Russian empire के दौरान जो इकोनॉमी और सोसाइटी थी उसकी बहुत ही बुरी हालत थी। बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्हें चैरिटेबल किचन्स के अंदर खाना खाना पड़ता था, मतलब कि एक ऐसी किचन जहां पर फ्री में फूड मिलता है गरीब लोगों के लिए। और ये लोग रहा भी पता है कहाँ करते थे? पुअर हाउसेस के अंदर, मतलब कि रहने के लिए भी इनके पास जगह नहीं थी, इन्हें ऐसी जगह पर रहना पड़ता था जहाँ पर गरीब लोगों को जगह मिलती थी। तो काफ़ी बुरी हालत थी। 85% जो रशिया का एम्पायर था पूरा, वहाँ की पॉपुलेशन एग्रीकल्चर से अर्न करती थी। इंडस्ट्रीज़ बहुत लिमिटेड थी, मतलब फैक्ट्रीज़ वगैरह कंपनीज वगैरह बहुत कम थी। जो वर्कर्स थे वो ग्रुप्स के अंदर डिवाइडेड थे, लेकिन ये जो वर्कर्स थे जब भी ये डिससेटिस्फाइड होते थे, किसी चीज़ को लाइक नहीं करते थे, तो एक साथ मिलकर स्ट्राइक भी किया करते थे। जो पीजेंट्स थे उन वो लोग बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करते थे नोबेलिटी की। नोबिलिटी मतलब कि वो लोग जो कि राजा के साथ वाले लोग हो गए, तो नोबिलिटी की क्यों नहीं रिस्पेक्ट करते थे? बिकॉज नोबिलिटी ज़्यादा लॉयल थी towards the king, very unlike the French peasants. Russian peasants जो थे वो ऐसी कम्युनिटी थी जो कि पूल करती थी अपना लैंड और कम्यून डिवाइड करती थी इसे, मतलब कि एक साथ शेयर करके ये लोग अपने लैंड पर पूरी खेतीबाड़ी किया करते थे। socialism in Russia, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी वो रशिया में इलीगल थी बिफोर 1914। 1900 में Russian socialist democratic labour party बनती है। अब ये जो Russian socialist democratic labour party होती है ये स्ट्रगल करती है कि कैसे ना कैसे करके हम लोग पीजेंट्स को उनके राइट्स दिला पाएं over the land that belong to nobles. मतलब नोबल्स लोग जिस लैंड को ओन करा करते थे उस लैंड को कैसे ना कैसे करके हम लोग पीजेंट्स को दिला सकें। इस समय जो लैंड था वो पीजेंट्स में बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से डिवाइड होता था। जो पीजेंट्स थे वो लैंड को एक तरीके से कम्यूट शेयरिंग करते थे। इसका मतलब ये था कि अगर किसी पीजेंट के घर में ज़्यादा मेंबर्स है तो उसे ज़्यादा लैंड मिलता था, किसी पीजेंट के घर में कम मेंबर्स है तो उसे कम लैंड मिला करता था। लेकिन जो लेनिन था वो इन सारी चीज़ों को देखता है और वो इन सब चीज़ों से बिल्कुल भी एग्री नहीं करता। उसको ऐसा लगता है कि जो पीजेंट्स हैं ये एक अकेला सोशल ग्रुप नहीं है, तो उन्हें लगता है कि इस पार्टी को दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर देना चाहिए। ध्यान देना कि जो Russian socialist democratic labour party थी अब वो दो ग्रुप के अंदर डिवाइड हो गई थी, बोल्शेविक और मेंशेविक्स। जो बोल्शेविक ग्रुप था उसको लेनिन लीड करा करता था। A turbulent time.
1905 के अंदर एक रिवोल्यूशन होता है। जितने भी लिबरल्स थे वो ये चाहते थे कि ऑटोक्रेसी का एंड हो और जो जार है उसका राज खत्म हो। अब ये ऑटोक्रेसी क्या होती है? ऑटोक्रेसी मतलब कि राजा का राज। और उस समय का रशिया का राजा कौन था? जार। अब ये जो जार था ना, ये बड़ा मतलब पागल टाइप इंसान था। ये बार बार जापान से लड़ाई करे जा रहा था और हर बार जंग में हार जाता था। अब ये लड़ क्यों रहा था जापान से? Because of some piece of land, इसको कुछ ज़मीन चाहिए थी। तो लोगों को लगता है कि ये बेफिजूल में अपनी मनमर्जी चलाए जा रहा है राजा, तो इसको हटा देना चाहिए। और ऐसा ही लिबरल्स भी चाहते थे। तो यहाँ पर ये लोग डिमांड करते हैं for constitution during the revolution of 1905। Bloody Sunday. 1904 को देखा जाता है कि जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं अचानक से उनका दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जबकि जो वर्कर्स थे उनकी सैलरी उतनी की उतनी ही थी। चार मेंबर्स पुटलोव आयरन वर्क्स के डिसमिस कर दिए जाते हैं और यहीं से एक इंडस्ट्रियल एक्शन की शुरुआत होती है। लगभग एक लाख दस हज़ार वर्कर सेंट पीटर्सबर्ग पर जाते हैं और वहां पर वो लोग स्ट्राइक करते हैं और डिमांड करते हैं कि जो हमारे वर्किंग आवर्स हैं, मतलब जो काम करने का समय है, उसे कम किया जाए और साथ में हमारी तनख्वाह भी इंक्रीज करी जाए। अनफॉर्चुनेटली इन सब लोगों के ऊपर पुलिस अटैक कर देती है। इस अटैक के अंदर लगभग सौ लोग मारे जाते हैं और इस अटैक की वजह से बहुत सारी जगह पर दोबारा से स्ट्राइक्स होने लगती हैं। स्ट्राइक्स क्या होती है? लोग बोलते हैं हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो, और डिमांड करते हैं एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की। जो जार था लोगों का गुस्सा शांत करने के लिए काफ़ी क्लेवरली बोल देता है कि ठीक है ठीक है, एक डूमा बना लो। अब डूमा क्या होता है, यहाँ पर देखो कुछ इलेक्टेड मेंबर्स और ये सब मिलके क्या लेंगे, डिसीजन लेंगे। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना दी गई है। जो जार था फर्स्ट डूमा को विद इन सेवेंटी डेज रिमूव कर देता है और अनाउंस करता है इलेक्शन फॉर सेकंड डूमा। अब जो सेकंड डूमा था उसको भी जार जैसे तैसे करके दोबारा से डिसमिस कर देता है, हटा देता है। और जो थर्ड डूमा होता है उसके अंदर कुछ ऐसे कंजर्वेटिव पॉलिटिशियंस को रखता है। अब कंजर्वेटिव का हमने ऊपर मीनिंग समझा था, मतलब ये वो लोग होते हैं जो कि चेंजेस पसंद नहीं करते। तो जार ऐसे कंजर्वेटिव पॉलिटिशियंस को रखता है अपने साथ जो कि उसकी हाँ में हाँ मिलाते हैं और जो ज़्यादा चेंजेस नहीं चाहते। The first world war and the Russian empire. Russia जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ रहा था तब जार निकोलस टू यानी कि उस समय के राजा को लोगों ने बहुत सपोर्ट करा और बहुत पॉपुलैरिटी भी उसने गेन करी, लेकिन देखते ही देखते ये सपोर्ट कम होता गया। एंटी जर्मन सेंटिमेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे। रशिया की जो आर्मी थी वो बहुत बुरी तरीके से हारी थी जर्मनी और ऑस्ट्रिया से। जो ये वर्ल्ड वॉर था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज भी इफेक्ट हुई थी।
लेबर की शॉर्टेज भी थी। 1916 तक जो रेलवे लाइंस थी वो भी टूटने लगी थी। अब रेलवे लाइंस कौन सी होती है? जिनके ऊपर ट्रेन चला करती है, वो वाली लाइंस भी टूटने लगी थी। जो छोटी मोटी वर्कशॉप्स हुआ करती थी, मतलब जहां पर लोग सामान वगैरह बनाया करते थे, वो भी अब क्लोज डाउन होने लगी थी। काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज हो गई थी ग्रेन्स की, और ग्रेन्स की शॉर्टेज होने की वजह से ब्रेड की भी शॉर्टेज हो गई थी। जैसे हम लोग इंडिया में रोटी खाते हैं, ये लोग ब्रेड खाते हैं, तो यहाँ पर ब्रेड की कमी हो गई थी। The February revolution in Petrograd. 1917 के अंदर पेट्रोग्रेड के अंदर खाने की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, स्पेशली जो वर्कर्स थे उनके क्वार्टर्स के अंदर। तो अब ये वर्कर्स बेचारे खाने की तलाश में इधर उधर घूमते हैं। 22 फरवरी को जब ये अपनी फैक्ट्रीज के अंदर पहुंचते हैं काम करने के लिए, तो इन्हें पता चलता है कि टोटल लॉकआउट हो गया है, मतलब कि इनको इनकी जॉब से निकाल दिया गया है जितने भी वर्कर्स हैं। 50 दूसरी फैक्ट्रीज के जो वर्कर्स हैं, इन सारे वर्कर्स के सपोर्ट में आते हैं जिनको जॉब से निकाल दिया गया होता है। यहाँ तक कि जो वुमेन्स थी ये भी स्ट्राइक्स के अंदर पार्टिसिपेट करती हैं। जो गवर्नमेंट है इन सारी चीज़ों को देखकर कर्फ्यू इंपोज कर देती है। कर्फ्यू का मतलब बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठे नहीं हो सकते। 24 और 25 को गवर्नमेंट कैवलरी यानी कि फोर्सेस को, पुलिस फोर्सेस को और जो भी फोर्सेस हो गई उन्हें बुलाती है और बोलती है कि लोगों के ऊपर नज़र रखो। 25 फरवरी को जो गवर्नमेंट है वो डूमा को सस्पेंड कर देती है। जितने भी पॉलिटिशियंस होते हैं बोलते हैं कि जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया ये बहुत गलत है। स्पेशली गवर्नमेंट को कौन लीड कर रहा था? राजा, जार। तो बोलते हैं जो जार निकोलस ने डिसीजन लिया ये बहुत गलत लिया है। 27 फरवरी को जो पुलिस हेडक्वार्टर्स थे उनको रैनसैक कर लिया जाता है, मतलब कि उनके ऊपर हमला होता है। कैवलरी को दोबारा से बुलाया जाता है, मतलब फोर्सेस को दोबारा से बुलाया जाता है, लेकिन इस बार जो कैवलरी है वो राजा के आदेश को फॉलो करने से मना कर देती है। वो लोग बोल देते हैं कि हम आम पब्लिक के ऊपर हमला नहीं करने वाले, और यहीं पर पेट्रोग्रेड सोवियत बन जाती है। एक डेलीगेशन जार के पास पहुंचती है। डेलीगेशन मतलब कि आप बोल सकते हो इंपॉर्टेंट पीपल, जिसके अंदर मिलिट्री कमांडर्स उन्हें एडवाइस करते हैं कि तुम्हें क्या कर देना चाहिए, तुम्हें अपना पद छोड़ देना चाहिए, ये जो तुम्हारे राजा का पद है इसे तुम छोड़ दो, राजा बनने से अब तुम हट जाओ। जार इनकी बात मान लेता है और सेकेंड मार्च को जार अपने पद को छोड़ देता है। अब राजा नहीं था जार, सोवियत लीडर्स थे और जो डूमा के लीडर्स थे ये सब मिलकर खुद की एक प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाते हैं कंट्री को रन करने के लिए। अब क्या इफेक्ट देखने को मिला हमें इन सब चीज़ों का? जार अब राजा नहीं था और पूरी कंट्री को कंट्रोल कर रही थी प्रोविजनल गवर्नमेंट।
प्रोविजनल गवर्नमेंट ने जो भी रिस्ट्रिक्शन लगी थी पब्लिक मीटिंग्स पे, मतलब जो लोग ग्रुप बनाकर रह रहे थे, ग्रुप बनाकर बात कर रहे थे, सब पे रिस्ट्रिक्शन लगाती थी ना जार ने, उस चीज़ को हटा दिया। सोवियत सेटअप होने लगी बहुत जगह, इंडिविजुअल एरिया, फैक्ट्री कमिटीज़ थी, इन सब लोगों ने क्या करा, कमिटीज़ बना बनाकर क्वेश्चन करने लगे इंडस्ट्रियलिस्ट को। कमिटीज़ का मतलब कि ग्रुप बना बनाकर जो इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, मतलब कि फैक्ट्रीज के मालिक, उनसे ये लोग सवाल पूछने लगे कि ये बताओ कि जो भी तुम हम लोगों के साथ कर रहे हो, वर्कर्स के साथ कर रहे हो, ये सही है या गलत है। सोल्जर्स की भी कमिटीज़ बनने लगी आर्मी के अंदर। जो प्रोविजनल गवर्नमेंट थी उसने एक चीज़ देखी कि हम लोगों की जो पावर है वो कम होती जा रही है और जो बोल्शेविक है उनकी पावर इंक्रीज होती जा रही है। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स लिए। अब ये जो स्टेप्स थे इसके अंदर इन्होंने क्या करा, रिस्ट्रिक्ट कर दिया attempts by worker to run factories. मतलब जितने भी वर्कर्स थे फैक्ट्रीज चलाने की कोशिश कर रहे थे अपने हिसाब से, उस चीज़ को इन्होंने रिस्ट्रिक्ट कर दिया और जितने भी लीडर्स थे उन्हें अरेस्ट करना शुरू कर दिया। पीजेंट्स और सोशलिस्ट रिवॉल्यूशनरी जो भी लीडर्स थे उन सबको क्या करा, pressed for a redistribution of land. जितने भी पीजेंट्स थे और सोशलिस्ट थे वो ये चाह रहे थे कि जो भी रीडिस्ट्रीब्यूशन है लैंड का दोबारा से हो जाए, लैंड जो है वो दोबारा से लोगों में बढ़ जाए। बोल्शेविक पार्टी के बारे में लोग इतनी ज़्यादा तारीफ और बढ़ाई कर रहे थे, ये चीज़ प्रोविजनल गवर्नमेंट को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही थी और प्रोविजनल गवर्नमेंट के इरादे बहुत अच्छे से सब लोगों को समझ में आ रहे थे। प्रोविजनल गवर्नमेंट एक तरीके से खुद ही पूरी कंट्री के ऊपर रूल करना चाह रही थी। तो 16 अक्टूबर 1917 को लेनिन, जो कि बोल्शेविक पार्टी का एक तरीके से लीडर था, उसने परसुएड करा पेट्रोग्रेड सोवियत को और बोल्शेविक पार्टी को कि हम लोग सोशलिस्ट सीजर ऑफ पावर करेंगे, मतलब फाइनली अब हम लोग अपने कंट्रोल में सारी चीज़ें लेकर आएंगे। मिलिट्री रिवोल्यूशनरी कमेटी जो थी उसे अपॉइंट करा गया by the Soviet to organise seizure, मतलब कि एक मिलिट्री कमेटी को इन्फॉर्म कर दिया गया, अपॉइंट कर दिया गया कि हम लोग कैसे ऑर्गेनाइज करने वाले हैं सीजर, कैसे हम लोग पूरी की पूरी पावर अपने हाथ में लेने वाले हैं। शुरुआत होती है इन सारी एक्टिविटीज़ की फ्रॉम 24 अक्टूबर। जो प्राइम मिनिस्टर क्रिनिस्की थे वो भाग गए थे सिटी छोड़कर, और यहाँ पर जब वो अपनी सिटी को छोड़कर भागे थे तो उन्हें समझ में आ गया था कि अब उनके ऊपर हमला होने वाला है, और उन्होंने बोल दिया था ट्रूप्स को कि तुम लोग हमला करना शुरू कर दो। किसके ऊपर हमला करना शुरू कर दो? लेनिन इन पेट्रोग्रेड सोवियत के ऊपर और बोल्शेविक पार्टी के ऊपर। तो यही होता है, जितने भी ट्रूप्स गवर्नमेंट के साथ थे वो लोग क्या करते हैं, फटाफट टेलीफोन और टेलीग्राफ ऑफिसेस के ऊपर कंट्रोल लेते हैं और विंटर पैलेस को बचाने की कोशिश करते हैं।
इन रिस्पॉन्स जितने भी मिलिट्री रिवोल्यूशनरी कमेटी थी वो ऑर्डर करते हैं to seize the government offices. जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं उनके ऊपर कब्जा जमा लिया जाए, जितने भी मिनिस्टर्स हैं उन्हें अरेस्ट कर लिया जाए। जो ऑरा शिप है ये पूरे के पूरे विंटर पैलेस को शेल कर दे, और भी जितनी भी सारी शिप्स हैं उनके जाने की जगह जो भी है उसको क्या कर लिया जाए, टेक ओवर कर लिया जाए। रात के समय तक पूरी की पूरी जगह पर मिलिट्री रिवोल्यूशनरी कमेटी ने कंट्रोल पा लिया था। जितने भी मिनिस्टर्स थे सब लोगों ने सरेंडर कर दिया था। और यहाँ पर all Russian Congress of Soviet in Petrograd approve करती है बोल्शेविक पार्टी के ये सारे एक्शंस को। तो all Russian Congress of Soviet बोलती है पेट्रोग्रेड के अंदर कि जो भी बोल्शेविक पार्टी ने करा है बिल्कुल सही करा है। दिसंबर तक जो बोल्शेविक थे वो कंट्रोल कर रहे थे मॉस्को को और पेट्रोग्रेड एरिया को। क्या क्या इसकी वजह से इफेक्ट देखने को मिले, तो फाइनली एक तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि लेनिन लीड कर रहा था। क्या क्या चेंजेस आए, ज़्यादातर इंडस्ट्रीज और बैंक नेशनलाइज बन गए थे बाय नवंबर 1917। मतलब कि जितनी भी इंडस्ट्रीज, जितनी भी फैक्ट्रीज और बैंक थे उन्हें गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही थी। जो लैंड था उसे डिक्लेयर कर दिया गया था सोशल प्रॉपर्टी, मतलब जो भी लैंड है वो लोगों की क्या है, लोगों की एक तरीके से अमानत है। तो जितने भी पीजेंट्स थे उन लोगों ने क्या करा, जितने भी नोबेलिटी का लैंड था उसके ऊपर अपना कब्जा जमाना शुरू कर दिया, सीज करना शुरू कर दिया। Use of old titles was banned. अगर कोई अपने नाम के आगे ऐसे लगाता था कि मैं पहले राजा था या महाराजा था, तो वो सारी चीज़ें अब बैन हो गई थी। नई यूनिफॉर्म्स बनाई गई आर्मी और ऑफिशियल्स के लिए। रशिया एक वन पार्टी स्टेट बन गया था, मतलब यहाँ पर एक ही पार्टी पूरी कंट्री को रूल करने वाली थी। ट्रेड यूनियन, ट्रेड यूनियंस को पार्टी के कंट्रोल के अंडर रखा गया, मतलब ट्रेड यूनियंस जैसे कि व्यापार वाले जो यूनियंस होते हैं उन्हें पार्टी ने अभी भी अपने ही कंट्रोल में रखा था। बोल्शेविक्स ने इतने सारे स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन तो लाए, लेकिन इसके साथ साथ जो रशियन आर्मी थी वो धीरे धीरे करके अब टूट रही थी। जब ये लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन वाली चीज़ हुई तो रशियन आर्मी धीरे धीरे करके टूटने लगी। जितने भी नॉन बोल्शेविक सोशलिस्ट थे, लिबरल्स थे, सपोर्टर्स थे ऑटोक्रेसी के, मतलब राजा को सपोर्ट करते थे, उन लोगों ने कंडेम करा कि ये जो बोल्शेविक लोग हैं ये बड़े गलत हैं, इन लोगों को मतलब हमारी कंट्री को रूल नहीं करना चाहिए। इस चीज के सपोर्ट में और भी देश आ गए, फ्रेंच, अमेरिकन, ब्रिटिश, जापानीज, ये सारे लोगों ने बोला कि ठीक है तुम बोल्शेविक पार्टी को हटाओ, ये जो सोशलिस्ट कल्चर बना रहे हैं बोल्शेविक लोग, इस चीज़ को हटाओ और हम तुम्हारा सपोर्ट करेंगे। तो ऐसा ही होता है बोल्शेविक पार्टी से ये जितने भी अमेरिकन, ब्रिटिश, जापानीज ट्रूप्स और फ्रेंच ट्रूप्स आकर लड़ते हैं और साथ में जितने भी नॉन बोल्शेविक लोग होते हैं वो सब भी इनके साथ मिल जाते हैं। लेकिन फिर भी वो लोग बोल्शेविक पार्टी का कुछ नहीं बिगाड़ पाते और फाइनली जो बोल्शेविक पार्टी है वो अभी भी रूल कर रही होती है। मेकिंग अ सोशलिस्ट सोसाइटी, जो बोल्शेविक्स थे उन्होंने इंडस्ट्रीज और बैंक्स को नेशनलाइज रखा even during the civil war. मतलब जब इनकी लड़ाई हो रही थी इन सब लोगों से जो कि नॉन बोल्शेविक्स थे और फ्रेंच, अमेरिकन, ब्रिटिश और जापानीज ट्रूप से, तब भी इन्होंने क्या रखा, नेशनलाइज रखा इनको, इंडस्ट्रीज को और बैंक्स को। काफ़ी ज़्यादा रैपिड कंस्ट्रक्शन हो रहा था और इंडस्ट्रियलाइजेशन भी हो रहा था, मतलब फैक्ट्रीज बढ़ती जा रही थी, कंस्ट्रक्शन फटाफट हो रहा था। एक एक्सटेंडेड स्कूलिंग सिस्टम भी डेवलप हुआ। अब बारी आती है स्टेलिन की और कलेक्टिव फार्मिंग की। अब ये स्टेलिन कौन था? देखो, लेनिन के बाद जिसने रूल करा बोल्शेविक पार्टी को वो था स्टेलिन। स्टेलिन बिलीव करता था कलेक्टिव फार्मिंग के अंदर। तो स्टेलिन का मानना ये था कि देखो फूड ग्रेन्स की काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज हो गई थी उस टाइम पर, तो स्टेलिन ये सोच रहा था कि आखिरकार ये फूड ग्रेन्स कहाँ पर रुक रहे हैं। तो उसके दिमाग के अंदर एक आइडिया आया कि ज़रूर जो रिच पीजेंट्स है, मतलब जो अमीर अमीर पीजेंट्स है, वो क्या कर रहे हैं, फूड ग्रेन्स को बचा कर रख रहे हैं, जिससे कि जब उनका दाम ज़्यादा हो तब वो उन्हें सेल कर कर ज़्यादा मुनाफा कमा पाए। तो यहाँ पर कलेक्टिवाइजेशन की ज़रूरत पड़ने लगी। अब कलेक्टिवाइजेशन के अंदर क्या होता है, एक बड़ा सा पीस ऑफ लैंड होता है, बहुत बड़ी सी ज़मीन होती है जिसके ऊपर सब लोग मिलकर फार्मिंग करते हैं। जो भी मुनाफा होता है सब लोगों में आधा आधा बांट दिया जाता है। तो एक ये कलेक्टिव फार्मिंग बोलते हैं हम इस चीज़ को। लेकिन जितने भी लोग थे वो सब इस चीज़ के अगेंस्ट थे, बोलते हैं कि देखो यार ये तो गलत है, हम लोगों को तो पसंद नहीं है ये सिस्टम। तो जो भी कलेक्टिव फार्मिंग के अगेंस्ट होता था उसको काफ़ी ज़्यादा कड़ी सज़ा दी जाती थी, उसको डिपोर्ट कर दिया जाता था, एग्जाइल कर दिया जाता था, निकाल दिया जाता था देश से। तो ये सारी चीज़ें करी जाती थी। तो यहाँ पर काफ़ी स्ट्रिक्ट था कौन, स्टेलिन भी। ग्लोबल इन्फ्लुएंस, अब यहाँ पर हमने देखा कि कितना सारा चेंज आया रशिया के अंदर, इसकी वजह से पूरे वर्ल्ड के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ। बहुत सारी कंट्रीज थी जो कि कम्युनिस्ट पार्टी जहाँ पर फॉर्म होना शुरू हुई। By the time of outbreak of the second world war, जो यूएसएसआर था उसने पूरी दुनिया को बता दिया था कि सोशलिज्म की त-, सोशलिज्म के साथ कैसे एक पूरी की पूरी कंट्री को रन करा जाता है और एक पूरा वर्ल्ड स्टैचर बन गया था सोशलिज्म का। By the end of the 20th century, the international reputation of the USSR as a socialist country had declined. अब ये एक as a socialist country थी, लेकिन इसकी जो इज्जत थी वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी by, by the end of 20th century. यहीं पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। आई होप स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से चैप्टर समझ में आया हो। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब के साथ में एक ज्वाइन का बटन है, उस पर आप क्लिक करके मेंबर बन सकते हो। मेंबर बनने का क्या फ़ायदा है, आपको Notes मिलने वाले हैं इस चैप्टर के, साथ ही में Sample Paper मिलने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वो मिलेंगे आपको Sample Paper में। See you in the next video, bye bye till then. मनुष्य ज्ञान लेते रहो।